हेलो स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल BIOLOGY MENTOR में। एनसीईआरटी BIOLOGY हिंदी मीडियम कक्षा बारह के पहले अध्याय जीवों में जनन, इसके दो भाग हम पढ़ चुके हैं। तो आज तीसरा भाग लैंगिक जनन के विषय में हम लोग पढ़ेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। जीवों में लैंगिक जनन या Sexual Reproduction, इसको जानने से पहले मैं थोड़ा सा रिवीजन करना चाहता हूं आपका अलैंगिक जनन के विषय में। इससे पहले हमने अलैंगिक जनन के विषय में पढ़ा था, जिसमें हमने पढ़ा कि जो एक जनक होता है, एक जनक के द्वारा अगर उसकी संतति, एक जनक के द्वारा अगर उसकी संतति उत्पन्न होती है तो इस प्रकार के जनन को हम अलैंगिक जनन कहते हैं। तो लैंगिक जनन में इसमें दो अलग-अलग जीवों की आवश्यकता होती है। एक नर होता है अर्थात मेल होता है और दूसरा फीमेल होता है। नर के द्वारा नर युग्मक का निर्माण होता है और मादा के द्वारा मादा युग्मक का निर्माण होता है। नर युग्मक को हम शुक्राणु कहते हैं और मादा युग्मक को हम अंडाणु कहते हैं। ठीक है, तो मेल और फीमेल दो जीव हैं। मेल के द्वारा मेल गेमेट बनाया जाएगा अर्थात नर युग्मक बनाया जाएगा और फीमेल के द्वारा फीमेल गेमेट अर्थात मादा युग्मक बनाया जाएगा। जब ये दोनों मिलते हैं, ठीक है, नर और मादा युग्मक के मिलने से क्या बनेगा? नर और मादा के मिलने से जाइगोट या युग्मनज बनता है और जाइगोट के बनने की इस प्रक्रिया को हम निषेचन कहते हैं। अर्थात हमने क्या सीखा कि जो लैंगिक जनन होता है, लैंगिक जनन में दो युग्मक आपस में मिलकर जाइगोट का निर्माण करते हैं। ठीक है, प्रजनन की वह प्रक्रिया जिसमें दो युग्मक आपस में मिलकर युग्मनज का निर्माण करते हैं या जाइगोट का निर्माण करते हैं। जाइगोट आगे वृद्धि करके क्या बनाएगा? भ्रूण बनाएगा और भ्रूण आगे और वृद्धि करके नए जीव में बदल जाएगा, अर्थात नए जीव की उत्पत्ति भ्रूण से हो जाएगी। ठीक है, तो इस प्रकार का जनन जिसमें दो युग्मक मिलते हैं और उससे जाइगोट बनेगा और जाइगोट आगे वृद्धि करके नया जीव बनाएगा, इसे हम लैंगिक जनन कहते हैं। बात करते हैं युग्मक, नर और मादा, ये युग्मक क्या होते हैं? अर्थात मनुष्य में जैसे कि शुक्राणु और अंडाणु क्रमशः नर और मादा युग्मक कहलाते हैं। हमारा जो शरीर होता है उसमें प्रत्येक कोशिका में क्रोमोसोम की संख्या छियालीस होती है, लेकिन जो युग्मक होते हैं उसमें क्रोमोसोम की संख्या आधी होती है, अर्थात तेईस होती है। तो हमारे जो शरीर में प्रत्येक कोशिका में क्रोमोसोम होते हैं, अर्थात जनन कोशिकाओं को छोड़कर जो शरीर के बाई बाकी सारे कायिक कोशिकाएं होती हैं उनमें क्रोमोसोम छियालीस होते हैं, जो कि हम उन्हें हम क्या कहते हैं, टू एन कहते हैं। अर्थात मनुष्य में कुल क्रोमोसोम टू एन बराबर कितने होते हैं, छियालीस होते हैं। ठीक है, टू एन बराबर कितने होते हैं? छियालीस होते हैं। और अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा ये जो जनन कोशिका होती हैं, अर्थात नर युग्मक शुक्राणु और मादा युग्मक का निर्माण होता है। तो हम जानते हैं कि इलेवेंथ में आपने पढ़ा भी होगा कि जो अर्धसूत्री विभाजन होता है उसमें एक कोशिका विभाजित होती है, ठीक है, एक कोशिका विभाजित होती है। पहले तो क्या बनाती है, ये दो कोशिकाएं बनाती हैं और प्रत्येक दोबारा विभाजित होके दो दो बना देगा, अर्थात शुरुआत में जो एक कोशिका थी अंत में उससे कितनी कोशिकाएं बनती हैं, चार कोशिकाएं बनती हैं। और जितने शुरुआत में जैसे छियालीस क्रोमोसोम नंबर हैं तो अंत में जो चार कोशिकाएं बनी प्रत्येक में क्रोमोसोम की संख्या छियालीस की आधी आधी रह जाएगी, अर्थात प्रत्येक कोशिका जो चार कोशिकाएं बनी प्रत्येक में क्रोमोसोम की संख्या तेईस तेईस रह जाएगी। अर्थात अगर हम छियालीस को क्या कहते हैं, टू एन कहते हैं, तो तेईस को हम क्या कहते हैं, एन कहते हैं। अर्थात जब भी हम लोग अगुणित की बात करेंगे तो आप समझिए कि हम एन का जिक्र कर रहे हैं, अर्थात तेईस क्रोमोसोम। अगर टू एन की बात कर रहे हैं, इसका मतलब जीव की हम किसकी बात कर रहे हैं कि जीव द्विगुणित या डिप्लॉयड है, ये मनुष्य के केस में। इसी तरह से हर जीव में अर्धसूत्री विभाजन होगा तो उसमें युग्मक बनेंगे, युग्मक को हम एन से डिनोट करेंगे और जो जीव के शरीर के जो कायिक कोशिकाएं होंगी उसको हम टू एन या डिप्लॉयड सेल कहेंगे या द्विगुणित कोशिकाएं कहेंगे, ठीक है। तो अलग किसी और वीडियो में मैं आपको युग्मकों के बारे में अलग से समझाऊंगा। तो आइए इसके आगे बढ़ते हैं। तो जो लैंगिक जनन होता है, लैंगिक जनन में कितनी मुख्य घटनाएं होती हैं। लैंगिक जनन तीन पदों में पूर्ण होता है। नंबर पहला निषेचन पूर्व की घटना, pre fertilization events, and second निषेचन या fertilization, एंड थर्ड इज निषेचन पश्च घटनाएं या post fertilization events. तो जो नर और मादा युग्मक मिलेंगे तो मिलने से पहले की जो प्रक्रिया होगी उसको हम क्या कहेंगे, निषेचन की पूर्व घटना कहेंगे। तो देखते हैं कि निषेचन की पूर्व घटना में क्या-क्या चीजें होती हैं। तो पहला जो निषेचन के अंतर्गत जो पद है या जो पहला स्टेप है वो है निषेचन पूर्व घटनाएं, या उसे हम कहते हैं pre fertilization इवेंट। तो हम जानते हैं कि नर और मादा युग्मक के मिलने को निषेचन कहते हैं, लेकिन जो नर और मादा युग्मक होता है वो आपस में मिलने से पहले निर्माण होगा उनका, ठीक है। तो सबसे पहला निषेचन पूर्व की घटना में पहला आएगा युग्मक जनन और दूसरा युग्मकों का स्थानांतरण। तो पहला हम पद पढ़ेंगे या पहला जो स्टेप पढ़ेंगे निषेचन पूर्व घटनाएं में युग्मक जनन। तो हम बात कर रहे हैं कि नर युग्मक शुक्राणु और मादा युग्मक अंडाणु जब आपस में मिलेंगे तो उससे पहले इनका निर्माण शरीर में होगा।
कोई भी जीव जैसे कि मनुष्य, ठीक है, जिनमें युग्मकों का निर्माण होता है, उनके शरीर में जो डिप्लॉइड सेल्स होती हैं, अर्थात जो द्विगुणित मातृकोशिका होती है, उसमें क्रोमोसोम की संख्या होती है टू एन, ठीक है। एक कोशिका जो कि द्विगुणित कोशिका है, हम क्या कह रहे हैं, उसमें क्रोमोसोम की कुल संख्या होगी टू एन। उसमें क्या होगा, उसमें होगा अब अर्धसूत्री विभाजन, जिसको हम क्या कहते हैं, मियोसिस भी कहते हैं या रिडक्शन डिवीजन भी कहते हैं। तो एक कोशिका के विभाजन होने से पहले बनेंगी दो कोशिकाएं, ठीक है, पहले बनेंगी दो कोशिकाएं और प्रत्येक कोशिका पुनः विभाजित होगी, तो प्रत्येक कोशिका दो दो बना देगी। तो शुरुआत में जो एक कोशिका थी, अंत में कितनी कोशिकाएं बन गई, चार बन गई। तो पहले कोशिका में जो मातृ कोशिका है टू एन है, अर्थात मातृ कोशिका कैसी है, डिप्लॉइड है, या इसको हम द्विगुणित मातृ कोशिका कहते हैं। इसका विभाजन हुआ तो क्रोमोसोम की संख्या कितनी होगी, आधी आधी एन एन हो गई। और पुनः ये कोशिकाएं विभाजित होती हैं समसूत्री विभाजन की तरह ही, तो प्रत्येक जो चार कोशिकाएं अंत में बनी उनमें भी क्रोमोसोम की संख्या एन एन होगी। अर्थात शुरुआती जो मातृ कोशिका है, समझिए ध्यान से, शुरुआत में जो मातृ कोशिका थी क्रोमोसोम की संख्या उसमें टू एन थी, अर्थात वह डिप्लॉइड कोशिका थी, ठीक है। तो डिप्लॉइड कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा अंत में चार कोशिकाएं बनती हैं, चार पुत्री कोशिकाएं बनती हैं और उनमें क्रोमोसोम की संख्या एन होती है। और इन कोशिका को हम क्या कहते हैं, हैप्लॉइड सेल्स कहते हैं या अगुणित कोशिकाएं कहते हैं, ठीक है। तो जो जनन कोशिकाएं होती है, शुक्राणु अर्थात नर युग्मक और अंडाणु अर्थात मादा युग्मक, इनमें क्रोमोसोम की संख्या एन होती है, अर्थात ये हैप्लॉइड सेल्स होती हैं या अगुणित कोशिकाएं होती हैं। तो एक बार इसको पढ़ लेते हैं। युग्मक जनन या gametogenesis, युग्मक निर्माण की, हाँ तो ये चीज भी है कि सबसे पहला जो युग्मक जनन हो रहा है, जनन मतलब कि पैदा होना, युग्मक मीन्स नर युग्मक शुक्राणु और मादा युग्मक अंडाणु। नर युग्मक और मादा युग्मक के बनने की इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, युग्मक जनन, अर्थात युग्मक निर्माण की प्रक्रिया युग्मक जनन कहलाएगी। इस प्रक्रिया में द्विगुणित मातृ कोशिका, कोशिका डिप्लॉइड मदर सेल्स में अर्धसूत्री विभाजन की प्रक्रिया के फलस्वरूप अगुणित नर अथवा मादा युग्मकों का निर्माण होता है, जिसको अभी हमने समझा एक चित्र के माध्यम से। तो आइए आगे बढ़ते हैं। इस चित्र के माध्यम से एक बार पुनः समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कि मेल में हम बात करते हैं, मेल में जैसे कि मनुष्य मेल में मातृकोशिका जो होगी, ठीक है, जो डिप्लॉइड सेल है, अर्थात जो द्विगुणित मातृकोशिका है जिससे कि शुक्राणु का निर्माण होगा, ठीक है, तो द्विगुणित जो मातृकोशिका होगी उसमें क्रोमोसोम की संख्या कितनी है, टू एन, अर्थात वो द्विगुणित है तो टू एन होगी, ठीक है। तो जो अर्धसूत्री विभाजन होता है, हमने ये भी पढ़ा है इलेवेंथ में कि अर्धसूत्री विभाजन दो पदों में पूर्ण होता है, मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सेकंड। ये है मियोसिस फर्स्ट और ये है मियोसिस सेकंड, ठीक है। तो एक जो कोशिका है जिसमें क्रोमोसोम की संख्या टू एन है, जिसे हम क्या कहते हैं, डिप्लॉइड सेल्स या द्विगुणित कोशिका। तो इस कोशिका को क्या कहेंगे, द्विगुणित मातृ कोशिका। तो ये द्विगुणित मातृ कोशिका होगी। उसमें अर्धसूत्री विभाजन जो फर्स्ट हुआ उसके द्वारा दो कोशिकाएं बनी, ठीक है। अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा दो कोशिकाएं बनेंगी, एक कोशिका एक दूसरी कोशिका एक, जिसमें क्रोमोसोम की संख्या आधी होगी। तो ये रिडक्शन डिवीजन या अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट है। एक कोशिका द्विगुणित मातृ कोशिका विभाजित होकर दो कोशिकाएं बना दिया, एन और एन दोनों में क्रोमोसोम की संख्या आधी आधी रह गई है। अब, अब ये साधारण जिस तरह से माइटोसिस होता है, समसूत्री विभाजन में एक कोशिका डिवाइड होकर दो बनाती है और प्रत्येक में क्रोमोसोम की संख्या पूर्ववत कोशिका के बराबर होती है। उसी तरह से मियोसिस सेकेंड होता है, अर्थात जो रिडक्शन जो डिवीजन सेकेंड या मियोसिस सेकेंड था उसमें प्रत्येक कोशिका डिवाइड होकर दो कोशिकाएं बना दी। जैसे इस एन वाले ने, जैसे दोबारा से आप इसको समझिए, इस कोशिका, ये कोशिका डिवाइड होगी, इसने ये दो कोशिकाएं बना दी और दोनों में क्रोमोसोम की संख्या इस कोशिका के बराबर ही है, अर्थात एन एन ही है। ये कोशिका भी उसी तरह से डिवाइड होगी, इनमें भी क्रोमोसोम की संख्या एन एन है। अर्थात शुरुआत में जो द्विगुणित मातृ कोशिका थी जिसमें क्रोमोसोम की संख्या टू एन थी, वो डिवाइड हो गई अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा, उसका विभाजन हुआ और अंत में चार कौन सी कोशिकाएं बन गई, अगुणित मातृ कोशिकाएं। तो यही क्या कहलाएंगी, शुक्राणु या स्पर्म इनको कहते हैं, ठीक है। इनको शुक्राणु या स्पर्म कहेंगे। यहाँ पे आप देखिए ये शुक्राणु है, ठीक है। तो चार शुक्राणु का निर्माण हुआ एक कोशिका से, ठीक। इसी तरह से फीमेल में हम लोग देखते हैं कि जो द्विगुणित मातृ कोशिका है, जिससे कि अंडा बनेगा, एग बनेगा, ओवम बनेगा या अंडाणु बनेगा, एक द्विगुणित मातृ कोशिका है, उसमें क्रोमोसोम की संख्या जाहिर सी बात है टू एन होगी। उसमें जो मियोसिस फर्स्ट है और दूसरी विभाजन फर्स्ट है, उसके द्वारा फिर दो कोशिकाएं बनेंगी, ठीक है। दो कोशिकाएं बनी तो एक को इसको आप आगे नेक्स्ट चैप्टर में, थर्ड चैप्टर में आप लोग पढ़ेंगे, polar body, first polar body होती है, इसको इतना हम लोग यहाँ पे डीपली नहीं जाएंगे, आप इतना समझिए, एक कोशिका द्विगुणित मातृ कोशिका डिवाइड हुई, उससे दो कोशिकाएं बन गई, ठीक है। और दोनों में क्रोमोसोम की संख्या उसी समय आधी होगी। उसके बाद जैसे कि माइटोसिस होता है या अर्थात समसूत्री विभाजन होता है, उसी तरह से इसमें मियोसिस सेकेंड हो जाएगा, अर्थात मियोसिस सेकेंड हो जाएगा, प्रत्येक से एक एक कोशिकाएं बन गई, तो इनमें भी एन एन क्रोमोसोम की संख्या, अर्थात शुरुआत में आप ये देखिए कि शुरुआत में एक कोशिका थी द्विगुणित मातृ कोशिका, उसमें टू एन क्रोमोसोम की संख्या थी, और अंत में जो चार कोशिकाएं बनी, चार पुत्री कोशिकाएं, प्रत्येक में क्रोमोसोम की संख्या एन है, अर्थात द्विगुणित मातृ कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होने से अगुणित क्या बने, अगुणित डॉटर सेल्स बन गए या अगुणित युग्मक बने। तो अर्थात अंडाणु का निर्माण मादा में और शुक्राणु का निर्माण पुरुष में, मेल में होता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं।
ये देखिए कि जो फीमेल है, फीमेल में ये एग की संरचना है, अर्थात मनुष्य में या जो भी एनिमल्स होते हैं या अन्य जो जीव हैं उनमें मादा युग्मक को अंडाणु या एग कहते हैं या ओवम कहते हैं। जो मेल गैमेट होगा उसको क्या कहते हैं, स्पर्म या स्पर्मेटोजोआ कहते हैं। इसमें क्रोमोसोम की संख्या कोई पूछे तो क्या होती है, एन होती है। और अंडाणु में भी क्रोमोसोम की संख्या क्या होती है, एन होती है। अगर मनुष्य में क्रोमोसोम की संख्या छियालीस है तो अंडाणु में कितनी होगी, क्योंकि टू एन बराबर छियालीस है तो एन बराबर ट्वेंटी थ्री होगी। तो इसी तरह से शुक्राणु में भी क्रोमोसोम की संख्या ट्वेंटी थ्री होगी। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। तो युग्मकों के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, तो युग्मक के प्रकार, तो types of gametes. तो अगला जो टॉपिक है युग्मकों के प्रकार। युग्मक अर्थात हमने क्या कहा कि किसी भी द्विगुणित मातृ कोशिका अर्थात जो टू एन है उसमें अर्धसूत्री विभाजन होके क्या बनेगा, एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम वाला कोशिका बनेगी, उसको हम क्या कहेंगे, युग्मक कहेंगे। और युग्मक युग्मक मिलेंगे तो उससे जाइगोट बनेगा जिसे हम निषेचन कहते हैं। ठीक है, तो युग्मक कितने प्रकार के होते हैं, युग्मक मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। युग्मकों का क्यों सामान्य रूप से अगर युग्मकों को हम बांटेंगे तो युग्मक के कितने प्रकार होते हैं, दो प्रकार होते हैं। नंबर फर्स्ट समयुग्मक या आइसोगेमेट्स कहते हैं और दूसरा विषम युग्मक या heterogametes. आइसो मतलब समान और हेट्रो मतलब विषम या भिन्न। तो आगे एक एक करके इनको समझने का प्रयास करते हैं। नंबर पहला टॉपिक जो है वो है समयुग्मक प्रकार का युग्मक। तो जो पहला प्रकार का युग्मक है वो है समयुग्मक या आइसोगेमेट्स। आइसो मतलब समान होता है, गेमेट्स मतलब युग्मक, अर्थात जब नर व मादा युग्मक आकारिकी रूप से पूर्णतया समान होते हैं तो इन्हें समयुग्मक कहते हैं। ठीक है, जो नर और मादा जो युग्मक होंगे पूर्ण रूप से इनका आकार बिल्कुल समान होगा। कह सकते हैं कि आकारिकी और परिमाण, परमाणु रूप से, अर्थात इनका जो परिमाण होता है और इनका जो आकार होता है वो एक समान होता है, बिल्कुल एक साइज, इनका साइज और शेप सेम होगा, आकार भी एक ही जैसा होगा और उनकी जो, जो साइज होगा वो भी एक जैसा होगा, शेप भी एक जैसा होगा और साइज भी एक जैसा होगा। तो इस प्रकार के जो युग्मक होंगे उसे हम क्या कहेंगे, समयुग्मक कहेंगे। उदाहरण के लिए इसमें थोड़ा सा ग्रामेटिकल मिस्टेक है उदाहरण में, आप इसको ठीक कर लीजिएगा। जो उदाहरण में जैसे क्लेडोफोरा व क्लेमाइडोमोनास एक प्रकार के शैवाल हैं, तो इनमें किस प्रकार के युग्मक होते हैं, ऐसे युग्मक होंगे जो आकारिकी रूप से अर्थात एक एक ही जैसे दिखाई देंगे, उनको डिफ्रेंशिएट करना कि नर युग्मक कौन सा है मादा युग्मक कौन सा है बड़ा पॉसिबल नहीं, बहुत ही कठिन कार्य है। नर और मादा युग्मक एक ही जैसे दिखाई देंगे तो ये क्या कहलाएंगे, आइसोगेमेट्स या समयुग्मक। तो इसको जरा डायग्राम की सहायता से समझने का प्रयास करते हैं।
इस डायग्राम में आप देखिए, इसमें दो ये गैमेट है, नर युग्मक और मादा युग्मक। इसमें पहला युग्मक और दूसरा युग्मक आप इसमें देखिए, इनका जो शारीरिक जो संरचना है, इनके का जो आकार है और जिनका जो परिमाण है बिल्कुल समान है। इस प्रकार का जो युग्मक होगा उसको हम समयुग्मक या आइसोगेमेट्स कहेंगे। आइए अब दूसरे प्रकार का युग्मक विषम युग्मक के बारे में पढ़ते हैं। विषम का मतलब, विषम का मतलब भिन्न होता है या अलग होता है। विषम युग्मक या heterogametes, हेट्रो मतलब अलग या भिन्न, गैमेट्स मीन्स युग्मक। जब नर व मादा युग्मक आकारिकी रूप से समान नहीं होते हैं तो इन्हें हम विषम युग्मक कहते हैं। अर्थात जब इनका आकार एक दूसरे से भिन्न होगा, ठीक है, ऐसे युग्मक जो अलग अलग आकार के होंगे, एक का आकार छोटा होगा तो दूसरे का बड़ा होगा, इस प्रकार के जो युग्मक होंगे इन्हें हम क्या कहेंगे, विषम युग्मक कहेंगे। ठीक है, तो नर युग्मक आकार में छोटा, सामान्य रूप से होता क्या है कि जो नर युग्मक होता है वह मादा की अपेक्षा छोटा होता है और मादा युग्मक आकार में बड़ा होता है। ठीक, नर युग्मक को पुमणु या शुक्राणु कहते हैं, पुमणु या शुक्राणु कहते हैं। जैसे पुमणु प्लांट्स में, जैसे हम टेरिडोफाइट्स की बात कर रहे हैं, ठीक है, उनमें क्या कहेंगे, इनको पुमणु कहते हैं। और मादा युग्मक को अंडाणु, जैसे मनुष्य में तो या अन्य जीवों में नॉर्मली हम लोग शुक्राणु कहते हैं, शुक्राणु या स्पर्मेटोजोआ। तो जो नर युग्मक होता है वह छोटा होता है आकार में और मादा युग्मक आकार में बड़ा होता है। नर युग्मक का नाम क्या है, पुमणु उसको कहते हैं या शुक्राणु उसका नाम होता है। और मादा युग्मक को हम सामान्य रूप से अंडाणु कहते हैं या एग कहते हैं या ओवम कहते हैं। प्रायः मादा युग्मक आकार में बड़ा, वो अचल या नॉन मोटाइल होता है। ठीक है, जो मादा युग्मक होगा, मादा युग्मक एक स्थान पे स्थित है, जैसे कि फीमेल की बॉडी में, जैसे कि मादा के शरीर में उपस्थित है मादा युग्मक, वो उसको चलना ही नहीं है, तो नर जो युग्मक होगा नर या मेल के बॉडी से आएगा और फीमेल की बॉडी तक जाएगा। ठीक है, या कह सकते हैं कि जो मेल गैमेट होगा, मेल गैमेट क्योंकि चल है और फीमेल फीमेल गैमेट अचल है अर्थात नॉन मोटाइल है, इसीलिए मेल गैमेट को ही फीमेल गैमेट तक आना होता है। उदाहरण के लिए फ्यूकस एक प्रकार के शैवाल होता है और मनुष्य, अन्य जीव भी हैं, तो इनका एक एक करके इनके बारे में हम डायग्राम की सहायता से समझने का प्रयास करते हैं। तो ये जो डायग्राम है heterogametes ऑफ फ्यूकस, अर्थात एक प्रकार का जो शैवाल है उसमें heterogametes के बारे में दिया है विषम युग्मक। विषम युग्मक एक आकार में, फीमेल गैमेट आकार में बड़ा है और मेल गैमेट आकार में छोटा है। मेल गैमेट क्योंकि इसमें हम देख रहे हैं इनमें इनमें क्या है, इनमें फ्लेजला है। जो फ्लेजला ये, ये संरचना आप देख रहे हैं, ये बाल, ये संरचना, तो ये फ्लेजला जो होते हैं तो वो क्या करते हैं, मूवमेंट इसके गति में इसको हेल्प करते हैं। तो इसीलिए ये क्या होता है, मोटाइल या चलने वाला या चल, इसीलिए चल युग्मक इसको कहते हैं, मोटाइल होता है। और दूसरा जो फीमेल गैमेट है, क्योंकि इसमें कुछ भी न इसमें फ्लेजिला है, न ही इसमें सीलिया है, इसीलिए क्या है ये एक जगह स्थिर है और ये नॉन मोटाइल है। तो मेल गैमेट ही फ्यूजन करने के लिए, जो निषेचन करने के लिए फीमेल गैमेट तक आता है। दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं heterogametes ऑफ ह्यूमन बींग्स। मनुष्य में जो heterogametes होते हैं उनमें ओवम आकार में बड़ा है और जो स्पर्म होता है वो आकार में इससे छोटा होता है। स्पर्म में आगे आप पढ़ेंगे चैप्टर नंबर थर्ड में, उसमें आपको और डिटेल में समझाया जाएगा। थोड़ा सा इतना जान लीजिए कि इसमें जैसे ये हेड रीजन होता है, ठीक है, और इसमें ये मध्य खंड होता है, मिडिल जो पार्ट होता है, इसमें इसका ये टेल होता है। टेल इसको मूवमेंट करने में गति जो प्रदान होती है, जो शुक्राणु आगे गति की सहायता से आगे बढ़ता है, तो वो गति प्रदान की जाती है इस पूंछ से। और जो बीच का ये पार्ट होता है इसमें बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं जो कि इसको आगे बढ़ने में एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, तो तब जाके शुक्राणु आगे बढ़ पाता है। जो इसका हेड रीजन होता है, जो आगे आप देख रहे हैं ये हेड रीजन होता है, हेड रीजन जो ये एग होता है, ये वाला जो एग होता है, एग के जो बाहर की जोना पेलुसिडा जो लेयर होती है उसको डिस्ट्रॉय करेगा यहाँ पर, ठीक है, तो अंदर तब जाके ये प्रवेश कर पाता है, इसका जो जेनेटिक मटेरियल है तब जाके अंदर प्रवेश कर पाता है। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं। हमने पढ़ा अभी कि जो युग्मक होते हैं, युग्मक किस प्रकार से बनते हैं और युग्मक कितने प्रकार के होते हैं। तब आगे जो टॉपिक है वो है युग्मकों का स्थानांतरण, transfer of gametes. तो जो युग्मक होते हैं, युग्मक नर और मादा जो युग्मक होते हैं उनका स्थानांतरण किस तरह से होता है। जो नर युग्मक होगा, नॉर्मली नर युग्मक जो मोटाइल है उसको ही फीमेल तक आना है, ठीक है। तो नर युग्मक और मादा युग्मक का कायिक रूप से एक दूसरे के नजदीक पहुंचने की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं, युग्मक स्थानांतरण कहते हैं। अर्थात यहाँ पर एक युग्मक है और यहाँ पर दूसरा युग्मक है, आपस में अगर एक युग्मक दूसरे के नजदीक आ रहा है तो अर्थात एक युग्मक के स्थानांतरित होकर दूसरे युग्मक के नजदीक आएगा, तो इसी को क्या कहेंगे, युग्मक स्थानांतरण, transfer of gametes. प्रायः नर युग्मक गतिशील होता है, अर्थात नर युग्मक मोटाइल होता है। मोटाइल इसलिए होता है क्योंकि इसमें क्या है, फ्लेजिला है, ठीक है। तो नर युग्मक या इसमें कह सकते हैं कि जैसे मनुष्य के केस में जो स्पर्म होता है उसमें टेल होता है जिसकी वजह से वो मूवमेंट कर सकता है, गति कर सकता है। अर्थात कह सकते हैं कि नर युग्मक क्या होता है, मोटाइल होता है, जिसकी वजह से यह फीमेल के नजदीक इजिली आ पाएगा। और सामान्य रूप से क्या होता है यहाँ पर मादा युग्मक अचल होता है, उसको उसके पास कोई मूवमेंट करने के लिए कोई ऐसे साधन नहीं है, तो एक जगह वो स्थिर है। इसीलिए जो लैंगिक जनन या जो युग्मक का स्थानांतरण होगा उसमें मेल गैमेट को ही फीमेल गैमेट के पास आना आवश्यक है। अब हम बात करते हैं कुछ प्लांट्स के बारे में, ठीक है, प्लांट्स के बारे में बात करते हैं, जैसे कि शैवाल।
ब्रायोफाइटा तथा टेरिडोफाइटा, क्योंकि हम जानते हैं कि शैवाल नॉर्मली जलीय होते हैं, पानी में ही मिलते हैं। इजीली इजीली उनमें जो गैमेट्स होंगे इजीली एक दूसरे के पास जलीय माध्यम में आएंगे ही आएंगे। और ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स ये भी क्या होते हैं, इनमें जो नर युग्मक होगा वो जलीय माध्यम में ही गति करके मादा के शरीर में उपस्थित मादा युग्मक तक पहुंचेगा। अर्थात ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा में भी लैंगिक जनन के लिए, अर्थात उनमें निषेचन हो, इसके लिए युग्मकों का जो स्थानांतरण होगा उसके लिए जल एक माध्यम का कार्य करता है। एक प्रश्न भी पूछा जाता है कि जो प्लांट्स किंगडम का जो एम्फीबियंस कौन है, अर्थात जो ब्रायोफाइटा होता है, उसमें हम अधिकांश रूप से देखते हैं कि ये क्या होता है कि लैंगिक जनन के लिए, अर्थात इसमें निषेचन के लिए जल आवश्यक होता है, जल पर ये निर्भर होता है, इसीलिए इन्हें क्या कहते हैं, एम्फीबियंस या उभयचर ऑफ प्लांट्स किंगडम या एम्फीबियंस ऑफ प्लांट्स किंगडम या पादप जगत के उभयचर। बात करते हैं उच्च पादपों में, जो उच्च पादप होते हैं जैसे कि पुष्पीय पौधे, जो आवृतबीजी पौधे होते हैं, उनमें पुष्प होता है, पुष्प में जो नर भाग होता है जिसको हम पुंकेसर कहते हैं, उस पुंकेसर में परागकोश के अंदर परागकण बनते हैं, अर्थात परागकोश के अंदर परागकण बनेंगे, उन परागकणों के अंदर नर युग्मक होता है। तो नर युग्म जैसे परागकण एक, जैसे ये फ्लावर है, यहां से परागकण उड़ गया और दूसरे फ्लावर के मादा पार्ट तक ये पहुंच गया, ठीक है। एक परागकण एक फ्लावर से ट्रांसफर होके यहाँ से गया दूसरे फ्लावर के मादा पार्ट अर्थात जो वर्तिकाग्र होता है वहां तक पहुंचा। तो इस प्रक्रिया को हम परागण कहते हैं। और जो ये नर युग्मक इसके अंदर से पहुंचा, उसको पहुंचाने का जो माध्यम था वो क्या था, परागकण। तो ये कह सकते हैं कि जो उच्च पादप होते हैं उनमें नर युग्मकों को का स्थानांतरण करने के लिए परागकण एक माध्यम का कार्य करेगा, अर्थात परागकण एक वाहक का कार्य करता है, ठीक है। इन पौधों में परागकण परागण प्रक्रिया के द्वारा पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं। इसके विषय में भी हम बहुत ज्यादा डिटेल में अगले अध्याय में पढ़ेंगे, अध्याय नंबर दो में। तो आइए आगे बढ़ते हैं। अब निषेचन, अब हमने बात की कि युग्मक क्या होता है, युग्मक कितने प्रकार के होते हैं और युग्मकों का स्थानांतरण कैसे होता है, अर्थात नर युग्मक मादा तक कैसे पहुंचता है। अब नर युग्मक अगर मादा तक पहुंच गया, ठीक है, नर युग्मक मादा तक पहुंच चुका है, अब आगे की जो प्रक्रिया होगी वो क्या होगी, निषेचन होगी। अर्थात नर युग्मक मेल गेमेट, मादा युग्मक फीमेल गेमेट, अर्थात नर युग्मक को कहते हैं हम स्पर्म, फीमेल गेमेट को कहते हैं ओवम या एग। तो नर युग्मक और मादा युग्मक अगर आपस में अब जुड़ेंगे तो जुड़ने से जाइगोट बनेगा। तो ये प्रक्रिया क्या कहलाएगी, fertilization, या इसको नॉर्मली हम fertilization या सिनगेमी कहते हैं। अर्थात नर युग्मक और मादा युग्मक का जो संलयन होता है उसे निषेचन कहते हैं या सिनगेमी कहते हैं। तो निषेचन के फलस्वरूप क्या बनेगा, डिप्लॉयड जाइगोट बनेगा, ठीक है।
तो निषेचन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें नर युग्मक और मादा युग्मक मिलेंगे, जिनके मिलने जैसे एन नर युग्मक हो गया, एन मादा युग्मक हो गया, दोनों मिलेंगे तो क्या बनेगा, एन और एन क्या होगा, टू एन हुआ। तो ठीक है, जो जाइगोट बनेगा वो क्या होगा, डिप्लॉयड होगा, और जो ये गैमेट्स होंगे या जो युग्मक होते हैं वो क्या होते हैं, हैप्लॉइड या अगुणित होते हैं। ठीक है, तो जाइगोट क्या होगा, द्विगुणित या डिप्लॉयड होगा। तो ये शब्द लगभग लगभग आगे भी हम लोग पढ़ेंगे अगले चैप्टर में और आपको क्लियर होता जाएगा, लगभग क्लियर तो हो ही गया होगा। तो हम लोग अब इस निषेचन को एक डायग्राम की सहायता से समझने का प्रयास करते हैं। इसमें हम लोग देख रहे हैं कि आप ये डायग्राम में देखिए, जो ये मूवमेंट कर रहे हैं, ठीक है, जो ये मूवमेंट कर रहे हैं, जो ये गति पर, गति से ये मूवमेंट कर रहे हैं, ये स्पर्म है, ये स्पर्म है, ये इस, इनका हेड रीजन है और इनका ये क्या है, ये टेल है, और जो ये संरचना दिखाई दे रही है आपको ये क्या है, ये एग है, एग है, दोनों ही क्या है, हैप्लॉइड है। ठीक है, दोनों ही क्या है, हैप्लॉइड है। आप देखेंगे इसमें से भी, इसमें एक शुक्राणु में एन है, अगर ये एन है, ठीक है, इसमें भी एन है, तो दोनों मिलकर टू एन हो जाएगा। तो उसके बाद जो जाइगोट बनेगा वो उसको हम क्या कहेंगे, डिप्लॉयड जाइगोट कहेंगे या द्विगुणित जाइगोट कहेंगे। ठीक है, तो अब हम लोग आगे अगले टॉपिक को देखते हैं। निषेचन के बाद, हाँ, निषेचन जो होगा नर और मादा युग्मक के मिलने से होगा। तो निषेचन के कौन-कौन से प्रकार हो सकते हैं? निषेचन मुख्य रूप से कितने प्रकार का हो सकता है? दो प्रकार का। निषेचन का के कितने प्रकार हैं? दो प्रकार हैं। एक तो ये हो सकता है कि नर और मादा युग्मक शरीर के अंदर, अर्थात नर का जो मेल का जो नर युग्मक है मादा के शरीर के अंदर जाएगा और मादा युग्मक से जुड़ जाएगा। दूसरी स्थिति ऐसी हो सकती है कि नर युग्मक और मादा युग्मक दोनों ही शरीर के बाहर किसी माध्यम में आपस में मिले, तो दो तरह से क्या हो सकता है, निषेचन या fertilization हो सकता है। तो हम बात करते हैं बाह्य निषेचन और आंतरिक निषेचन, अर्थात external fertilization भी हो सकता है और दूसरा internal fertilization भी हो सकता है। तो आइए हम लोग सबसे पहले देखते हैं बाह्य निषेचन या external fertilization क्या होता है। बाह्य मतलब शरीर के बाहर, एक्सटर्नल मीन्स वही एक्सटर्नल मतलब बाहर, fertilization मीन्स जब नर और मादा को मिलते हैं उसको हम fertilization कहते हैं। ठीक है, अर्थात इन शब्दों से आप वैसे समझ सकते हैं कि जब शरीर के बाहर, मादा के शरीर के अंदर ही होता है निषेचन, लेकिन किस कभी-कभी ये हो सकता है कि शरीर के बाहर भी कुछ जीवों में ये ये प्रक्रिया देखने को मिल सकती है। तो बाह्य निषेचन क्या है, जब मादा शरीर के बाहर होने वाला निषेचन उसको हम क्या कहते हैं, बाह्य निषेचन कहते हैं। ये निषेचन सामान्य रूप से जलीय जीवों में पाया जाता है। क्यों? ये इसलिए होता है क्योंकि जलीय, मैंने कहा कि जो fertilization या जो निषेचन होगा कुछ ना कुछ उसमें माध्यम होगा तभी निषेचन संभव है। ठीक है, क्योंकि जो नर युग्मक जाएगा कुछ ना कुछ माध्यम होगा तब वो आगे बढ़ पाएगा। तो होता क्या है कि कुछ जो जलीय जीव होते हैं जैसे कि जो मेढक और मछली, ठीक है, अन्य भी जीव जीव हैं, जलीय जीव हैं, उनमें क्या होता है, जो नर होता है अर्थात जो मेल होगा, मेल गेमेट जल में छोड़ेगा और जो फीमेल होगी और फीमेल गेमेट कहाँ छोड़ेगी, जल में छोड़ेगी। उपयुक्त समय आने पे अर्थात जैसे ही वो आपस में एक दूसरे के नजदीक आएंगे तो शुक्राणु और अंडाणु अर्थात नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में मिल जाएंगे, जल में ही मिलेंगे, और जिससे कि उन दोनों के मिलने से क्या हो जाएगा, निषेचन की प्रक्रिया होगी, जिससे जायगोट का निर्माण होगा। अब हम बात करते हैं कि जो बाह्य निषेचन होता है क्या यह सही है? बाह्य निषेचन के कुछ नुकसान भी हैं, क्योंकि शरीर के बाहर हो रहा है, उसको कोई प्रोडक्शन नहीं मिल रहा है। जैसे नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में शरीर के बाहर जब मिलेंगे तो दोनों के मिलने से जो जायगोट बनेगा, कुछ समय के बाद वो छोटा सा एम्ब्रियो बनाएगा। हो सकता है कि वह जो जायगोट या एम्ब्रियो बना किसी दूसरे शिकारी जीव की नज़र में आ गया, तो उसका सुरक्षित रहना कोई संभव नहीं है। तो आइए जो इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं कि बाह्य निषेचन क्या हो सकता है। उससे पहले थोड़ा सा डायग्राम की सहायता से आप लोग थोड़ा इसको देख लीजिए। ये मेल फिश है और फीमेल फिश, इन दोनों के द्वारा स्पर्मेटोजोआ अर्थात स्पर्म या शुक्राणु अर्थात नर युग्मक बने और मादा के द्वारा एग बने, दोनों जुड़े, उससे क्या बन गया, उससे जायगोट बना। और आगे क्या हो रहा है, ये जायगोट धीरे धीरे आगे एम्ब्रियो बनाएगा अर्थात भ्रूण बनाएगा। भ्रूण आगे धीरे धीरे छोटी मछली के रूप में बदल रहा है और अंत में इससे एक नया मछली का जो बच्चा है वो बन जा रहा है। इस इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो external fertilization है वो जल में इजीली हो सकता है। तो आइए अगला जो टॉपिक है वो है बाह्य निषेचन के नुकसान। हम बात कर रहे थे कि शरीर के बाहर होने वाला जो निषेचन है अर्थात नर युग्मक मादा के शरीर के बाहर मादा युग्मक से जब मिलेगा तो उसे हम बाह्य निषेचन कहते हैं। इसके क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। नंबर पहला, जीवधारियों को अत्यधिक संख्या में युग्मकों का निर्माण करना होता है जिससे निषेचन के अवसर बढ़ जाएं, अर्थात इनमें युग्मक संलयन के अवसर कम होते हैं। होता क्या है कि जो आ, नर का जो मेल गैमीट है, मेल गैमीट और फीमेल जो गैमीट होते हैं मादा के शरीर से जो आते हैं वो आपस में बाहर मिलते हैं। तो होता क्या है इसमें कि जरूरी नहीं कि वो आपस में एक दूसरे के नज़दीक आ जाएं, इसीलिए मेल और फीमेल इन गैमेट्स का निर्माण बहुत ज़्यादा संख्या में करना पड़ता है, क्योंकि कुछ कुछ ये भी हो सकता है कि कुछ गैमेट्स वैसे डिस्ट्रॉय हो गए हैं क्योंकि बाहरी वातावरण में उनमें सुरक्षा भी नहीं है, ठीक है। तो ऐसे समय में ये हो सकता है कि युग्मक अगर कम युग्मक बने तो ज़्यादा चांसेस उनके संलयन के न हो, इसीलिए बहुत ज़्यादा संख्या में मेल के द्वारा मेल गैमेट्स को रिलीज करना पड़ता है बॉडी से और फीमेल के द्वारा फीमेल गैमेट को बॉडी से रिलीज करना पड़ता है। तो ज़्यादा युग्मक अगर बनेंगे मेल की बॉडी में और फीमेल की बॉडी में ज़्यादा फीमेल गैमेट बनेंगे तो ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होगी, ज़्यादा उनको पोषण की आवश्यकता होगी। इसीलिए कह सकते हैं कि ज़्यादा संख्या में युग्मक बनाने के लिए शरीर की को ज़्यादा ऊर्जा या शरीर की ऊर्जा ज़्यादा व्यय होगी, जो कि एक तरह से इसकी डिमेरिट या इसका एक नुकसान हो सकता है।
इसी अब जरूरी नहीं कि जितने युग्मक मेल गैमेट और फीमेल गैमेट शरीर के बाहर हैं वो आपस में जुड़ ही जाएं, बहुत कम चांसेस होते हैं कि सभी के सब जुड़ जाएं, तो काफी सारे डिस्टर्ब हो जाएंगे या काफी सारे नहीं जुड़ पाएंगे, अर्थात संलयन के अवसर इसमें थोड़ा कम होते हैं। अगला जो है इसमें संतति शिकारियों द्वारा शिकार होने की स्थिति से गुजर, गुजरती है, अर्थात इसमें क्या होगा कि जितने भी नर युग्मक और मादा युग्मक वहां पर हैं उनके द्वारा अगर बाय the way निषेचन हो भी गया, निषे कुछ तो निषेचित होंगे अंडे, जो अंडे निषेचित हो गए अर्थात जो जाइगोट बना उससे आगे भ्रूण भी बनेगा, तो जरूरी नहीं कि सब के सब भ्रूण आगे परिपक्व हो जाए, कुछ शिकारी जीवों के द्वारा खा लिए जाएंगे। तो अर्थात इनमें उत्तरजीविता का जो जोखिमपूर्ण उत्तरजीविता जो होगी वो क्या होगी, जोखिमपूर्ण होगी, अर्थात संतानें कम संख्या में जीवित रह पाते हैं। क्यों? शिकारी जीव इनको इनके परिपक्व होने से पहले ही खा सकता है। अगला टॉपिक है आंतरिक निषेचन। आंतरिक मीन शरीर के अंदर, अर्थात जब नर युग्मक मादा के शरीर के अंदर जाकर मादा युग्मक से मिलेगा तो उसे हम क्या कहते हैं, आंतरिक निषेचन कहते हैं। अर्थात शरीर के अंदर होने वाला जो निषेचन होता है वह आंतरिक निषेचन कहलाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो मेल का, जो मेल का जो नर युग्मक होगा या मेल गैमेट होगा वो क्या है, मोटाइल है, वो जा सकता है, और मादा के शरीर के अंदर जो फीमेल गैमेट है वो क्या है, अचल। इसीलिए मेल गैमेट को ही मादा के शरीर तक जाना होता है। उदाहरण के लिए स्तनधारी, जैसे कि इसमें एग्जाम्पल आप देख कह सकते हैं, एग्जाम्पल मनुष्य, इस स्तनधारी का एग्जाम्पल है मनुष्य स्तनधारी, और पक्षी, सरीसृप आदि जीवों में हम आंतरिक निषेचन देखते हैं। आगे बढ़ते हैं, निषेचन पश्चिम घटनाएं। अब हमने बात की कि भाई पहले युग्मक बना, युग्मक बनने के बाद आपस में नजदीक आए, नजदीक आने के बाद फिर निषेचन की प्रक्रिया हुई, निषेचन के द्वारा वो आपस में जुड़े, जायगोट बना और निषेचन हो गया, जायगोट बन गया। उसके बाद निषेचन के बाद होने वाली जो घटनाएं होंगी उसे हम निषेचन पश्च घटना के अंतर्गत पढ़ेंगे। तो ये जो टॉपिक है post fertilization events, इसमें निषेचन होने के बाद पहला जो संरचना बनेगी जायगोट बनेगा, आगे जायगोट परिपक्व होगा तो उससे भ्रूणजनन उसको हम कहते हैं। तो पहला जो टॉपिक है, जो पहला जो इसमें पद है निषेचन पश्च घटनाएं, उनमें पहला पद है जायगोट। इससे पहले कई बार हमने इसका जिक्र भी किया है, तो इसलिए आपको लगभग ये समझ में आ चुका है। फिर भी एक बार इसको हम देख लेते हैं। युग्मनज या जाइगोट, दो युग्मक कोशिकाएं गेमेट सेल्स लैंगिक प्रजनन के द्वारा संयुक्त होकर जिस कोशिका का निर्माण करते हैं उसे हम युग्मनज कहते हैं। अर्थात एक नर युग्मक है, दूसरा मादा युग्मक है, दोनों जब जुड़ेंगे तो क्या बनेगा, टू एन बनेगा। अर्थात नर युग्मक और मादा युग्मक के जुड़ने से जो संरचना बनेगी उसे हम क्या कहते हैं, जाइगोट कहते हैं। इस जाइगोट के बनने की प्रक्रिया को निषेचन कहते हैं, ये हमने पढ़ा है।
ठीक है, अब है अगुणित शरीर वाले जीव जैसे शैवाल में युग्मनज में अर्धसूत्री विभाजन होता है और नए शैवाल का निर्माण होता है। अब हमने पढ़ा कि जो युग्मनज होता है, नॉर्मली हम लोग क्या पढ़ते हैं, युग्मनज टू एन पढ़ते हैं और उसके बाद जो जीव बनेगा, जीव क्या होगा, जीव में समसूत्री विभाजन होगा, अर्थात टू एन से टू एन ही बनेगा। कोशिका जो होगी एक कोशिका डिवाइड होगी, अगर समसूत्री विभाजन होगा तो इससे कितने कोशिका बनेंगी, दो कोशिका बनेंगी और प्रत्येक में क्रोमोसोम की संख्या भी सेम होगी। इस तरह से जो बड़े जीव होते हैं जैसे मनुष्य, उनमें से लगातार समसूत्री विभाजन के द्वारा शरीर में जो युग्मनज बना है मादा के शरीर में, वो लगातार विभाजित होके परिपक्व होता जाएगा, बड़ा बनता जाएगा समसूत्री विभाजन के द्वारा। लेकिन जो छोटे जीव हैं जैसे कि शैवाल है, छोटे जीव जैसे शैवाल है, उसमें युग्मनज, युग्मनज में अर्धसूत्री विभाजन होता है, तब जाके नए शैवाल का निर्माण होता है। ऐसा क्यों होता है? अर्थात टू एन है, युग्मनज मतलब टू एन है, उसमें अगर अर्धसूत्री विभाजन होगा तो हम जानते हैं कि जो अर्धसूत्री विभाजन होगा, ठीक है, जो अर्धसूत्री विभाजन होगा उसमें क्या होता है, एक कोशिका विभाजित होगी तो उससे बनेंगी चार कोशिकाएं, उससे कितने बन जाएंगी, चार कोशिकाएं बनेंगी और प्रत्येक में क्रोमोसोम की संख्या आधी होती है। तो जो युग्मनज है, शैवाल में युग्मनज, ये क्या है, जाइगोट है, ठीक है, ये क्या है, जाइगोट है, और ये जो ये क्या है, ये शैवाल है। तो जाइगोट में अर्धसूत्री विभाजन होगी तब जाके क्या बनेगा, आ, जो शैवाल बनेगा। अर्थात शैवालों का जो शरीर होता है वो क्या होता है, अगुणित होता है, ठीक है। शैवालों का शरीर कैसा होगा, अगुणित होगा, हैप्लोइड होगा, अर्थात उनके शरीर में क्रोमोसोम की संख्या एन होगी, ठीक। लेकिन होता क्या है कि एन होगी और जब ये जाइगोट बनाएंगे तो जाइगोट क्या होगा, इनका टू एन होगा, ठीक है। तो उनमें तो क्या अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा शरीर बनेगा, लेकिन जो उच्च पादप और जंतु होंगे उसमें जो युग्मनज बनेगा, ऑलरेडी जो टू एन बना है युग्मनज, उसमें कौन सा विभाजन होगा, समसूत्री विभाजन होगा। इसको ध्यान देने वाली बात है, शैवाल में युग्मनज में अर्धसूत्री विभाजन होकर शरीर का निर्माण हो रहा है और बड़े जीव हैं उनमें युग्मनज में समसूत्री विभाजन होकर शरीर का निर्माण हो रहा है। तो आगे बढ़ते हैं, इसमें युग्मनज के बाद है एम्ब्रायोजेनेसिस। हमने अभी पढ़ा कि जो युग्मनज होता है, युग्मनज कैसे बनता है, नर और मादा युग्मक के मिलने से युग्मनज का निर्माण होगा। अब शरीर में युग्मनज बन चुका है और युग्मनज आगे बढ़ेगा, उससे नया जीव बनेगा। तो ये वाली जो घटना है, जो वाली प्रक्रिया है, वह भ्रूण जनन के अंतर्गत हम पढ़ेंगे। भ्रूण जनन या जिसको भ्रूणोद्भव भी कहते हैं या जिसको हम एम्ब्रायोजेनेसिस भी कहते हैं। युग्मनज से भ्रूण बनने की प्रक्रिया क्या कहलाएगी, भ्रूण जनन। युग्म युग्मनज अर्थात टू एन ऑलरेडी बना हुआ है, तो टू एन मतलब एक कोशिका जो बनी अर्थात फर्टिलाइज्ड एग को हम युग्मनज कहते हैं। एक एग है एन, शुक्राणु के द्वारा फर्टिलाइज हो गया अर्थात निषेचित हो गया, तो निषेचित अंडा जो होता है वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा युग्मनज या जाइगोट। तो जाइगोट बना हुआ है, जाइगोट परिपक्व होगा तो अर्थात जाइगोट के परिपक्व होकर आगे बनने के या जाइगोट के परिपक्व होकर भ्रूण बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं हम? भ्रूण जनन कहते हैं। अर्थात युग्मनज से भ्रूण बनने की प्रक्रिया भ्रूण जनन कहलाएगी। युग्मनज भ्रूण जनन दो प्रक्रियाओं में पूर्ण होता है। तो जो भ्रूण जनन होगा वह भी कितने प्रक्रियाओं में पूर्ण होगा? दो प्रक्रियाओं में। नंबर पहला है कोशिका विभाजन या सेल डिवीजन, दूसरा है कोशिका विभेदीकरण। कोशिका विभाजन या सेल डिवीजन समसूत्री कोशिका विभाजन द्वारा भ्रूण की कोशिकाओं में वृद्धि होती है। तो जो भ्रूण जनन होगा वह दो प्रक्रियाओं में पूर्ण होगा, कोशिका विभाजन। तो कोशिका विभाजन में क्या होगा, जैसे कि टू एन ये क्या बना है, एक युग्मनज बना है। टू एन ये क्या है, एक युग्मनज बना है। इसमें कोशिका विभाजन होगा समसूत्री कोशिका विभाजन। तो इस समसूत्री कोशिका विभाजन में एक कोशिका डिवाइड होकर दो कोशिकाएं बना देगी, ठीक है, दो कोशिकाएं बना देगी और दोनों ही कोशिकाओं में क्रोमोसोम की संख्या पूर्ववत कोशिका के बराबर है। तो एक कोशिका से कितनी कोशिकाएं बनेगी, दो बनेगी, इससे भी फिर दो बनेंगी, इससे फिर दो बनेंगी और इस प्रत्येक से फिर दो दो बनेंगी, इससे भी दो बनेंगी, इससे भी दो बनेंगी, इससे भी दो बनेंगी, ठीक है, और प्रत्येक जितने बने उनसे दो दो बनेंगे। तो इस तरह से कुछ ही समय बाद एक जहां जायगोट अर्थात एक कोशिका थी वहां हजारों कोशिकाएं हो सकती हैं। कुछ ही समय के बाद हजारों कोशिकाएं बन जाती हैं, ठीक है। तो अब कोशिकाएं तो बन गई, कोशिकाओं के खाली समूह बन गया, ठीक है। बहुत सारी कोशिकाएं एक जगह होती हैं तो कोशिकाओं का क्या बन जाएगा, एक समूह बन जाएगा। जिस तरह से हम कैंसर में कहते हैं कि एक प्रकार का ट्यूमर बनता है अर्थात गांठ, कोशिकाओं का बहुत सारा समूह बन जाता है। उस तरह से अगर कोशिकाओं का समूह बन गया तो वो किसी काम का नहीं, ठीक है। अब बहुत सारी जो कोशिकाएं बनेगी इनका विभेदीकरण होना जरूरी है। कुछ कोशिकाओं से शरीर के कुछ अंग बनेंगे, जैसे हृदय बन सकता है, हाथ पांव बन सकते हैं, सिर बन सकता है, और किसी से कुछ और अंग बन सकते हैं, ठीक है, जैसे कि श्वसन अंग बन सकता है, प्रजनन अंग बन सकता है, उत्सर्जन अंग बन सकता है। तो किसी से हाथ बनेगा, इसे मुंह बनेगा, नाक बनेगा। इसी तरह से कहने का तात्पर्य है कि शरीर में बहुत सारी जो कोशिकाएं बनती हैं कोशिका विभाजन के द्वारा बनेंगी। उस कोशिका विभाजन का नाम क्या है, समसूत्री कोशिका विभाजन, ठीक है। उसके बाद कोशिकाओं में विभेदीकरण होगा। कुछ कोशिकाओं के समूह से कुछ चीजें बनेंगी, कोशिका समूह जिसे हम ऊतक कहते हैं, कुछ से कुछ कोशिकाओं के समूह से कोई संरचना बनेगी, कुछ कोशिकाओं के समूह से दूसरी शरीर की संरचना बनेगी। तो इस तरह से धीरे धीरे कोशिका विभेदीकरण में क्या होगा, या जिसको हम सेल डिफरेंशिएशन कहते हैं, इसके द्वारा ऊतकों व अंगों का विकास होगा। कुछ ऊतकों या अंगों से कुछ संरचनाएं बनेंगी और कुछ कोशिकाओं के समूह से या ऊतक से दूसरे अंग बनेंगे। इस प्रकार से कोशिका विभाजन और कोशिका विभेदीकरण के द्वारा एक प्रकार से कह सकते हैं कि भ्रूण जनन में पूर्ण रूप से जो भ्रूण बनेगा आगे परिपक्व होगी, उसी से क्या बनेगा, नया जीव बनेगा।
तो ये चीज़ हम समझने के लिए डायग्राम का फिर डायग्राम की हेल्प लेते हैं। जैसे यहाँ पर दिया गया है कि जो मनुष्य है, ये मेल है, ये फीमेल, अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा अर्थात मियोसिस के द्वारा स्पर्म का निर्माण हुआ मेल में और मियोसिस के द्वारा फीमेल में एग का निर्माण हुआ, दोनों जुड़ जाएंगे तो उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, fertilization कहते हैं। उससे क्या बनेगा, जाइगोट बनेगा। fertilization कहते हैं, अर्थात fertilization ये हो रहा है, हो गया है, तो होने के बाद कौन सी संरचना बनी, जाइगोट बना। धीरे धीरे जो ये दो आ, आपको ये न्यूक्लियस दिख रहे हैं, दोनों मिलके एक सिंगल न्यूक्लियस बन जाएगा दोनों के, जिस न्यूक्लियस मतलब टू एन बन जाएगा। आ, और उसके बाद ये परिपक्व के आगे क्या बनाएगा, भ्रूण बनाएगा। अर्थात हमने पढ़ा कि जाइगोट के परिपक्व होकर भ्रूण बनने की प्रक्रिया को भ्रूणोद्भव या भ्रूणजनन कहते हैं, जो कि कोशिका विभाजन और कोशिका विभेदीकरण के फलस्वरूप पूर्ण होगी ये प्रक्रिया। तो इस तरह से आज हमने पढ़ा कि लैंगिक जनन क्या होता है, लैंगिक जनन में कौन-कौन से पद होते हैं और इसके संबंध में हमने पूरा समझने का प्रयास किया। तो आज के लिए बस इतना ही। Please subscribe the channel, like, share और आगे पढ़ते रहिए। तो आगे अगले लेक्चर में हम लोग इस चैप्टर के चौथे भाग को लेकर आएंगे। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए। Keep studying, take care, bye.